हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू किरंस कुकिंग जोन आज मैं आपके लिए सूजी मलाई के लड़ू की रेस्पी लाएं हूँ ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं जटपट घर में कम सामगरी में आसानी से बनकर तयार हो जाते हैं तो रेस्पी बनाना स्टार्ट करते है सूजी मलाई के लड़ू बनाने के लिए एक कढ़ाई या पैन गरम करेंगे और उसमें डालेंगे हाफ कटोरी देसी गी अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो कटोरी सूजी सूजी मैंने यहां मोटी वाली ली है आप मोटी या महीन वाली कोई सी भी ले सकते हैं गैस की फिलेम को मीडियम रखेंगे और इसे दो से तीन मिनट लगाता चलाते वे भून लेंगे सूजी का कलर बहुत अधी चेंज नहीं करना है इसे भूनते हुए तीन मिनट हो गए हैं आप देख सकते हैं सूजी का कलर हलका ही चेंज हुआ है अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधी कटोरी ग्रेटर सूखा नारियल 13-14 बदाम और 8-10 काजू जिने मैंने बारी काट लिया है इसे भी डाल देंगे ड्राइफूट्स आप अपने पसंद के डाल सकते हैं इनको कम्या जादा भी कर सकते हैं इसे भी चलाते हुए दो मिनट भून लेंगे भूनने से ड्राइफूट्स में अच्छा सा क्रंच आ जाएगा और इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है ड्राइफूट्स को दो मिनट भूनने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ वन एंड हाफ कटोरी पिसी चीनी इसे चला लेंगे और इसमें डाल देंगे वन थर्ड कटोरी मलाई यह घर की दूद की फ्रेश मलाई है इसे डाल कर मिक्स कर लेंगे अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टी स्पून के करीब हरी लाजची का पौडर इससे लड्डू का टेश बहुत अच्छा आता है अब मैं इसमें डाल रही हूँ थ्री टी स्पून दूद क्योंकि मुझे मिक्शर थोड़ा ड्राई लग रहा है अगर आपने जो मलाई डाली है उसमें दूद की मातर अधिक है तो हो सकता है आपको दूद ना डालना पड़े यह मलाई के उपर डिपेंड करता है कि बाद में दूद कितना डालना है अब इसे मिक्स कर लेंगे आप इसका टेक्शर देख सकते हैं यह इस तरह का होना चाहिए अब इसे तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढख देंगे इससे सूजी थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगी तीन मिनट ढख कर पकाने के बाद मैंने ढखकन हटा कर इसे लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पर भोन लिया है आप देख सकते हैं सूजी ने मौश्चर सोख लिया है और सूजी खिली खिली हो गई है लड़्डू बनाने के लिए मिस्टरन परफेक्ट है गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे अब मैं इसमें डाल रहे हूँ थोड़ा किस्मिस इसे चला लेंगे मिक्षर अभी थोड़ा गरम है इसे धक कर थोड़ा थंड़ा होने के लिए छोड़ देंगे मिक्षर थोड़ा ठंडा हो गया है इसे हमें अधिक ठंडा नहीं करना है अब इसके लड़ू बना लेंगे लड़ू बनाने के लिए थोड़ा सा मिक्षर इस तरह हाथ में लेंगे और इसे हलका प्रेस करते हुए लड़ू का शेप दे देंगे अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है या आप मेरे चैनल पर अभी नए है तो प्लीज मेरा चैनल सस्क्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें जिसे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएगी ये बिल्कुल फ्री है लड्डू बनाते समय अगर आपको मिश्चत थोड़ा ड्राई लग रहा है तो इसमें एक चमस दूद या मलाई मिला दे और फिर से लड्डू बना ले लड्डू बनकर तयार है ये देखीए ये लड्डू देखने में जितने अच्छे लग रहे हैं उतने ही खाने में भी टेस्टी लगते हैं ये लड़ू 8 से 10 दिन तक खराब नहीं होते हैं तो फ्रेंड्स इसे आप भी अपने घर पर एक बाद जरूर ट्राइ करें सभी को ये जरूर पसंद आएगी तो मिलते हैं नेश वीडियो में एक नई रेस्पी के साथ तिल दें बाइ बाइ थैंक यू फो वाचिंग